सो दोस्तों, हम मैं अपने सिस्टम पे पहुंच गया हूं और ये हमारे दो कैमरे लगे hi-focus के, तो हमें आईपी चेंज करनी है। तो यहाँ से भी आईपी आप चेंज कर सकते हैं, कैमरे को सिलेक्ट करेंगे और आईपी चेंज करके पासवर्ड डाल करके मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे तो चेंज हो जाएगा आईपी। नहीं तो दूसरा तरीका है, इंटरनेट एक्सप्लोरर खोलेंगे या कोई ब्राउज़र खोलेंगे, अब तो माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया है, उसको ओपन करेंगे और हम आईपी यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे डालेंगे पासवर्ड, जो आपका पासवर्ड है फर्स्ट टाइम आपने बनाया होगा वही पासवर्ड आप डालेंगे। नहीं by default password one two three four five six, high focus का कैमरा है ये। तो फटाफट मैं पासवर्ड डाल दे रहा हूँ। सो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। At the rate one two three, then log in करेंगे हम, तो लॉगिन हो गया है हमारा कैमरा। उसके बाद जाएंगे कॉन्फ़िग में, तो यहाँ पे जाएंगे नेटवर्क, नेटवर्क के अंदर टीसीपी आईपी, यहाँ पे आप जो चाहे आईपी चेंज कर सकते हैं। 201 है इसकी, जो आईपी आप रखना चाहें 29 की सीरीज़ में या जिस सीरीज़ में आपको रखना है, तो यहाँ पे आप चेंज करके टेस्ट पे भी क्लिक कर सकते हैं। टेस्ट कर लेंगे कि हमारी आईपी कोई असाइन तो नहीं है। 101 हो गया और यहाँ पे भी आपको चेंज करना होगा। उसके बाद आप सेव कर देंगे तो हमारा जो कैमरे की आईपी सेव हो जाएगी। थोड़ा समय लगेगा, रिकनेक्ट होगा, फिर से ये कनेक्ट हो गया है। अब अगर हम फिर से लॉगिन करेंगे, यहाँ अलाउ कराएंगे तो हमारा जो पेज है स्विच कर गया है, 101 की सीरीज़ में हो गया है। यहाँ पे हम पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर सकते हैं। सो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।